आज का सबक है रुकू की सुन्नतों के बारे में रुकू की आज सुन्नते हैं सबसे पहने चीज़ य tasted रुकू की तक्वीरकर कहना यानी कि क्याम में था और इसके बाद रुकू के लिए जा रहा है तो अल्लाह एकषी पर कहते हुए रुकू में जाए नमबर दो है रुकू में दोनों हातों से गुटनों को पकड़ना यानि कि ये दोनों हातों से इस तरीके से गुटने को पकड़े कि गुटना का जो हड़ी है वो पूरा इस हतेली में आज़ा है इस तरीके से पकड़ना है नम्मर तिन है गुटनों को पकड़ने में उंगलियों को पुशादा रखना जब गुटना को पकड़ेंगे तो इन पाचों उंगलियों को जम करके यानि मिला हुआ नहीं रखना इस तरीके से बलके इसको पुशादा यानि खुला हुआ रखके फिर उसको गुटने को पाच बिल्कुल बराबर रॉच्छने में बिल्कुल बराबर बीचाने का मतलब यह réai नजाधा उपर ना जाधा नीचे हो। यानिकि सर को और पिछले हिंसे को दोनों को रुखा ऐंड़ा रहेगा और सुरीन जो है वो नीचे जुका हुआओ इस तरह भी नहीं होगा कि सुरीन उपर हो और सर नीचे जुका le грown his बल्के दोनों बराबर हो सर और सुरीन दोनों बराबर हो इस तरीके से रूत कर ना है नम्मर साथ है, रुकू में कम हसकं तीन मर्टबा सुभान रब्य आजीम पढ़ए। अगर कोई चाहे तो तीन मर्टबा पढ़े और अगर कोई चाहे तो तीन मर्टबा से जादा भी ताकर यानी कि सात मर्टबा नौ मरत्वा इन आददों में वो क्या करें तस्वीह पढ़े सुभाना रब्य आजीम नम्बर आठ है रुबू से उठते वाक्त इमाम को समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना और मुक्तदी को रब लालकाल हम्द कहना और अगर मुनफरिद हो तो दोनों कहना यानि कि अगर इमाम है तो इमाम सिर्फ कहेगा समी अल्लाहु लिमन हमिदा और अगर मुक्तदी यानि जो उसकी पीछे इक्तदा कर रहा है नमास पढ़ रहा है वो इमाम के समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहने के जवाब में वो रब बनालकाल हम्द कहेगा लेकिन अगर नहीं मुक्तदी है और नहीं इमाम है तो इन दोनों के लाओं में तिसरी शकर है कि वो मुनफरिद होगा या ना जमाद से पढ़ रहा है ना इमाद के पीछे पढ़ रहा है तने-तनहा नमादस पढ़ रहा है उसके लिए दुनों चीज़े जरूरी है और सुन्त है कि वो समय ल्लाहु लिमन हमिदा भी कहे और रब्बनालचच लुक यह रुखु की सुन्ते थी